दादाजी ने पेड़ लगाया। दादाजी बगीचे में पेड़ लगा रहे हैं। माधवन और अंशिका उनके पास पहुंचते हैं। माधवन, दादाजी आप पेड़ क्यों लगा रहे हैं? दादाजी, ये पेड़ हमारे सहायक होते हैं। अंशिका,
वह कैसे दादाजी?
दादाजी, पेड़ वायु को साफ रखते हैं। वे गंदी वायु को सोख लेते हैं और हमें ताज़ी वायु देते हैं। माधवन, दादाजी आप कौन सा पेड़ लगा रहे हैं? दादाजी, बेटे यह आम का पेड़ है। अंशिका खुश होकर,
फिर तो बड़ा मजा आएगा दादाजी, इसमें मीठे आम फलेंगे और हम खूब खाएंगे।
माधवन, दादाजी इस पेड़ के आम आप भी खाएंगे ना? दादाजी, मैं पता नहीं, लेकिन तुम इस पेड़ के फल अवश्य खाओगे। माधवन,
वह कैसे दादाजी?
दादाजी, देखो बच्चों, एक पेड़ की ओर संकेत करते हुए, वहां जामुन का एक पेड़ लगा है ना? माधवन,
हाँ दादाजी।
दादाजी, वह पेड़ मेरे दादाजी ने लगाया था।
अंशिका, आपके दादाजी ने?
दादाजी, हाँ मेरे दादाजी ने लगाया था। अब हम सब उसके फल खा रहे हैं। अंशिका,
फिर इस पेड़ के फल कौन खाएगा?
दादाजी, तुम और तुम्हारे बच्चे। <laughs> माधवन, वाह दादाजी, मान गए आपको, आप तो बड़े परोपकारी हैं। अंशिका,
मैं तो सबको बताऊंगी कि इस पेड़ को मेरे दादाजी ने लगाया था। यह भी बताऊंगी कि जामुन का पेड़ उनके दादाजी ने लगाया था।
तीनों हंसने लगते हैं और घर की ओर लौटते हैं।